दोस्तों आपने ये पोस्टर देखा होगा, आपने शायद ट्रेलर भी देखा होगा और अब शायद आप मूवी के इंतज़ार भी कर रहे होंगे। तो जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं gunjan saxena जी के बारे में, उनकी biography देखने वाले हैं, किस तरह से इन्होंने इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन किया और किस तरह से अपना कंट्रीब्यूशन दिया इंडिया के कारगिल वॉर में। तो सब कुछ देखेंगे इस वीडियो में, इनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए मेरे साथ। तो दोस्तों ये देखिए जो पोस्टर है जो निकली है, ठीक है, gunjan saxena नाम का ये जो मूवी आने वाला है, नाम की मूवी आने वाली है, netflix पर रिलीज होने वाली है और I hope आप इंतज़ार कर रहे होंगे, काफ़ी एक्साइटेड होंगे इस मूवी के लिए। तो दोस्तों बात करते हैं gunjan saxena जी के बारे में। दोस्तों gunjan saxena जी जो हैं, ठीक है, ये उन पहली दो महिलाओं ऑफिसर में से हैं जिन्होंने कॉम्बैट जोन में उड़ान भरी। ठीक है, ये दो महिला कौन कौन थी? ऑब्वियसली एक gunjan saxena जी और दूसरी श्री वैद्य रंजना जी थी। ठीक है, ये दोनों पहली दो महिला थी जिन्होंने कॉम्बैट जोन में अपनी उड़ान भरी, जो लोग कारगिल वॉर में एक्चुअली उड़ान भरे थी। अभी इनकी उम्र 44 साल है। इनका जन्म 1975 में लखनऊ में हुआ था। तो दोस्तों लखनऊ में इनका जन्म हुआ और इनके पिता, इनके भाई दोनों इंडियन आर्मी में थे। उसको देखने के बाद इनके अंदर भी ये जज्बा जगा कि वो भी देश के लिए कुछ करना चाहती हैं और उसके लिए अपने अंदर ही अंदर अपना सपना संजो लिया। अब दोस्तों जैसे ही इनकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होती है हंसराज कॉलेज दिल्ली से, ये सफदरगंज में एक फ्लाइंग क्लब ज्वाइन कर लेती हैं, जहां पर ये फ्लाइंग्स की बेसिक सीखती हैं। और उसके बाद nineteen hundred ninety, nineteen ninety four में इंडियन एयरफोर्स ये ज्वाइन करती है। ठीक है, तब पहली बार वुमेंस को, ठीक है, अलाउ किया जाता है इंडियन एयरफोर्स में। तब 25 महिलाएं ज्वाइन करती हैं और इन 25 में से ये दो महिलाएं भी रहती हैं, ठीक है, जिनमें एक हैं gunjan saxena जी। अब Gunjan Saxena ji Indian air force join करती हैं। ट्रेनिंग के बाद ये उधमपुर पहुंचती हैं, इनकी पोस्टिंग होती है उधमपुर जम्मू कश्मीर में। दोस्तों ये बताती हैं, एक एनडीटीवी को इंटरव्यू, इंटरव्यू देते हुए इन्होंने बताया कि ऐसी हालत ख़राब थी वहाँ यूनिट की कि वहाँ पर सेपरेट वॉशरूम वगैरह भी नहीं थे। यानी इंडियन एयरफोर्स या कोई भी जो मतलब हमारी सेना है वो वुमेंस को पहले तो अलाउ नहीं करती थी और अभी अलाउ किया तो अभी तक 100% उनके लिए जो भी प्रिपरेशन करने चाहिए थे उनको वैसा नहीं किया था, फैसिलिटीज़ डेवलप नहीं थी। पर खैर वो दूसरी बात है, लेकिन ये बात ये बताती है कि किस तरह के उस समय हालात थे। ठीक है, जब शायद हालात अनुकूल नहीं थे वुमेंस के लिए सेना में जाना, तब इन्होंने ज्वाइन किया था। ठीक है, तो अब ये इंडियन एयरफोर्स का हिस्सा बन चुके हैं 1994 में, अपनी ट्रेनिंग भी कर चुकी है और 5 साल में लगभग ये काफ़ी अच्छा खासा फ्लाइंग सीख चुकी हैं और पायलट की ट्रेनिंग कर चुके हैं, लेफ्टिनेंट बन चुके हैं। अब 1999 जुलाई में वॉर होता है, कारगिल वॉर, जिसको ऑपरेशन विजय कहा गया था दोस्तों। ठीक है, इस कारगिल वॉर में इनको काम दिया जाता है कि आप चेतक हेलीकॉप्टर को उड़ाइए। ये छोटी सी हेलीकॉप्टर होती है जिसके अंदर क्या होता है, मेडिकल सप्लाईज होते हैं कुछ, और कहा जाता है, इनको रोल दिया जाता है कि जो भी इंजर्ड सोल्जर्स हैं उनको आप रेस्क्यू करें, उनको लेकर के आएँ यूनिट तक, वहाँ से उठा करके जो भी वॉर जोन है वहाँ से। और इनको क्या दी जाती है, इनको दी जाती है जिम्मेवारी कि आप स्पॉट करें, देखें कि कहाँ कहाँ पाकिस्तानी पोजीशन लेकर के बैठे हुए हैं।
तो ये इनका ड्यूटी था, ये इनकी टास्क थी चेतक से, और इन्होंने पूरी अपनी जो भी जान लगाकर किसी भी तरह से मतलब अपनी पराक्रम को साबित करते हुए इन्होंने ये टास्क को पूरा किया। अब दोस्तों ये बता दें कि चारों तरफ पाकिस्तानी थे, इनको स्पॉट करना था पाकिस्तानी किधर किधर हैं, तो इनके पास इक्विप्ड गन भी नहीं थे अच्छे खासे, इनके पास सिर्फ इंसास था और कुछ रिवॉल्वर्स वगैरह थे। लेकिन फिर भी इन्होंने ऐसी कोई इनके अंदर डर की भावना नहीं आई कि मेरे पास कुछ है नहीं है, और ये उनको बचाती हैं, सभी सोल्जर्स को, इंडियन सोल्जर्स को जो भी घायल होते हैं उनको बचाती हैं। और ये कहती हैं कि ये ज़िंदगी का सबसे इनकी सुखद अनुभव रही कि जो इन्होंने सारे सोल्जर्स को जो भी रेस्क्यू किया, उनको बचाया, मेडिकल एमिनिटीज़ दी, फैसिलिटीज़ उनको दिया, ठीक है, फर्स्ट एड दी। तो उसके लिए मतलब जो इनके अंदर फीलिंग्स है वो आ, सबसे बड़ी फीलिंग्स इनके अंदर है दुनिया की कि इन्होंने आ, उन सोल्जर्स को रेस्क्यू किया, बचाया और उनको मदद की। अब दोस्तों इस कंट्रीब्यूशन के लिए उनको शौर्य चक्र दिया गया। शौर्य चक्र I hope आपको पता होगा दोस्तों, उनको दिया जाता है जो युद्ध में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते हैं पर इनडायरेक्टली अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, ठीक है। उनकी करेज के लिए, उनके डिटर्मिनेशन के लिए, उनके हार्डशिप को ऑनर किया जाता है शौर्य चक्र से। तो ये शौर्य चक्र अवार्ड इनको बाद में दिया गया और ये अभी शादी वादी इनकी हो गई है और ये गुजरात में सेटल हैं अभी, ठीक है। अभी रिसेंटली आपको मैंने बता दिया कि जो इनके ऊपर gunjan saxena नाम की मूवी आ रही है, जिसमें जो मेन लीड रोल में है वो है janhvi kapoor जी लीड रोल कर रही हैं और करण जौहर इसको प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो dharma प्रोडक्शन है। तो इसके बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं करने वाला हूँ। तो I hope आपको gunjan saxena के बारे में कुछ नॉलेज मिला होगा, gunjan saxena जी ने किस तरह से अपने करेज और वैलर का प्रदर्शन किया और किस तरह से आज देश का नाम रोशन उन्होंने किया है और किस तरह से बेटियों के अंदर कूट कूट के ये जज्बा भरा है कि उनकी तरह कुछ कर गुजरने का सपना संजोए बैठी बेटियां आज हमारे देश में बैठी हुई हैं। तो I hope Gunjan saxena जी से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और मिलेगा। ये काफ़ी मोटिवेटिंग फिगर है हमारे देश की। तो अगर आपको इनके बारे में अच्छा लगा है मेरा biography तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथ जुड़ जाइए। Thank you so much.